शिव शंभू दोस्तों, हर हर महादेव। आप सभी पर भगवान शिव की कृपा सदैव बनी रहे। दोस्तों, अगर आपका काफी समय से कोई रुका हुआ कार्य है या फिर नौकरी में उन्नति चाहते हैं, व्यापार नहीं चल रहा है और व्यापार में तरक्की चाहते हैं, तो नवरात्रि के नौ दिन भगवान शंकर को एक चीज चढ़ाने से आपकी जो भी मनोकामना है वह पूर्ण हो जाएगी। आपके व्यापार में तरक्की ही तरक्की आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, अगर आप मेरी इस आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर शेयर जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय को आपको नवरात्रि के नौ दिन तक करना है। भगवान शंकर को आपको एक लोटा जल और एक बेलपत्र भगवान शंकर को रोजाना नौ दिन समर्पित करना है और जिस भी कामना के लिए आप यह उपाय कर रहे हैं वो भगवान शंकर को जल और बेलपत्र चढ़ाते समय मन ही मन श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए यह दोनों चीजें भगवान शंकर को समर्पित करनी है और थोड़ा सा जल बचाकर लाना है अपने व्यापार की जगह पर और घर में छिड़क देना है। ऐसा करने से नेगेटिव ऊर्जा भी दूर होगी और भगवान शिव की कृपा भी प्राप्त होगी। और अगर व्यापार नहीं चल रहा होगा तो व्यापार तेजी से आगे बढ़ने लगेगा, भगवान शिव की विशेष कृपा भी प्राप्त होगी। तो दोस्तों, नवरात्रि में यह उपाय जरूर करके देखें, आपको आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण होगी। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय शिव शंभू, हर हर महादेव।